दोस्तों, आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 7.3। अब 44 M H inductor is connected to 220 volt 50 hertz AC supply. Determine the RMS value of current in the circuit. तो हमको क्या करना है, तो हमको निकालना है RMS value of circuit निकालनी है। तो इंडक्टेंस ऑफ इंडक्टर L कितना दिया है, तो वो दिया है 44 मिली हेनरी दिया हुआ है। तो ये कितना आएगा, तो ये होगा 44 into ten raise to power minus three H आ जाएगा। सप्लाई वोल्टेज V दिया हुआ है 220 वोल्ट। उसके बाद फ्रीक्वेंसी हमको दी है 50 हर्ट्ज की, ठीक है। उसके बाद एंगुलर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या है, तो वो है 2 पाई एन होता है। अब इंडक्टेंस रिएक्टेंस को हम दिखाते हैं एक्स एल से, वो क्या होता है, ओमेगा इंटू एल होता है। ओमेगा की वैल्यू कितनी होती है, two pi N into L होती है। तो two into pi into fifty into forty four into ten raise to power minus three आ जाएगा यहाँ पर। तो ये तो हमको यहाँ पर वैल्यू मिल गई है। अब जो आरएमएस वैल्यू है आई से हम दिखाएंगे, I is equal to V upon X L होता है, ठीक है। तो V कितना है 220, right, divided by 2 into pi into 50 into 44 into ten raise to power minus three. इसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो I की वैल्यू मिल जाएगी, तो और I की वैल्यू कितनी मिलती है, 15.92 एम्पियर मिल जाती है। तो RMS value of current in the circuit कितना आएगा, तो वो आएगा 15.92 एम्पियर आ जाएगा। तो इसको नोट डाउन करो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं।